स्वागत आपका मैं हूँ आपके साथ अनुच्छ वास्तो बड़ी भैस देख रहे हैं आप महराष्ट हिंसा पर घमासान रुकने का नाम नहीं ले रहा है आज राजसभा में भी ये मामला उठा एंसीपी, बीएसपी, एसपी समेथ अन्यवी पक्षी पार्टियों ने इसे लेकर सरकार को घेरा शेरत पवार ने सामप्रताइक ताक्तों पर हिंसा फैलाने का रूप लगाया तो शिवसेना ने इसे सोची समझी साज़िश करार दिया बीएसपी और लेफ्ट ने महराष्ट सरकार पर दलितों को दबाने का रूप लगाया गौर तलब है कि सोमवार को भीमा कुरेगाओ लड़ाई के 200 साल पूरे होने की खुशी में कारिकरम आयोजित किया गया था इस बीच अचानक हिंसा बढ़क गई दंगे में एक व्यक्ति की मौत के बाद हिंसा पूरे महराष्ट में फैल गई और पूरे अकूला और अंगाबाद और ठाने से लेकर मुंबई तक में हालाद बेकाबू हो गए इसके बाद राजी सरकार ने घटना की नियाएक जाच के आदिश दिये दलित नेता, जिगनेश मिवारी और उमर खालित पर पुड़े में हुए कारिकरम के दौरान भड़काओ भाशर देने के आरोप में मामला दर्ज किया गया है मुंबई पुलस ने कुल 25 लोगों पर F.I.R. दर्ज किया है इसके इलावा कुल 300 लोगों को हिरासत मिलिया गया है लेकिन ताज्यूब की बात ये है कि इस बामले पर राजनेतिक पार्टियां जम कर रोटियां सेक रही है इसी पर होगी आज की बड़ी बहस और चर्चा के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद होंगे भारती जन्ता पार्टी से रमेश चंदर रतंत कुछ देर में हमारे साथ जुड़ेंगे सबसे पहले कमलाकर जी आपके पास मैं आऊंगा आपको लग नहीं रहा है कि इसमें राजनीती हो रही है हर कोई इसमें अपने अपना बयान दे रहा है एक दूसरे के उपर आरोप प्रत्यारोप कदोर शुरू हो गया है और जो में बात है वो कहीं पीछे छूट गई है अजीब बात ये है अनुज जी भारती जनता पार्टी जब सत्ता में रहती है तो वो अपने किसी भी कुकृत्य को स्वीकारने में उसको बड़ी दिक्कत और परिशानिया होती है और वो दूसरे पर आरोप लगाने लगते है सरकार आपकी है फासिस्ट मानसिक्ता आपकी है आप शुरू से गुजरात में उना में जो है वो दलितों अत्याचार हुए मध्यप्रदेश में अत्याचार हुए ये वो पार्टी है जिसके नेता वीके सिंग ने रहे हैं और इसका प्रभाव पूरे हिंदुस्तान भर में परिलक्षित हो रहा है उत्तर प्रदेश हो मध्यप्रदेश हो चत्तिस गड़ो महाराश्रों हो गुजरात हो हर जगा और प्रुष प्रदेश से हैं उन्होंने का आँ है और मुझ्याले में लिखी जाती है और उनके कारेकरता में लाते हैं तो इन सब से क्या हासीलोगा इस तरह की बैयान वाजी से क्या मिलेगा अनो जी यही तो मैं पूछ रहा हूँ इसी तरह की बयानबाजी बाननी प्रधानमंत्री जी ने गुजरात चुनाओं के समय में की जब पूर प्रधानमंत्री और पूर उप्राश्पती और पूर सेना प्रमुक पर अनरगल आरोप लगाए जो है वो देशद्रो तक के रहा की लोगों की तो यह लोग वो लोग हैं जो शुरू से समाज को लड़ा करके इन्होंने राजनीत की है इनका जो राजनेतिक पूरा कैरियर है आस तक का उत्तर प्रदेश से लेकर के गुजरात से लेकुर करके यहां तक का जो जिस पार्टी के अध्यक्शी पूछना चाहते हैं कि यह जो तस्वीर निकल कर सामने आई है जो फसाद हुआ है तोड़ फोड़ हुई है इससे क्या सही मैसेज गया है क्या यही एक तरीका था विरोध दर्ज कराने का क्या मैसेज गया से देखिए इसमें एक बात समझने की जरूरत है कि यह एक खास गुट ने यह किया है आप इसको दोनों गुट का मत मानिये आप देखिए कि लगबग पूरे भारत से इस समारों में लोग हिंसा लेने के लिए गए बहुजन और दली समाज के लोग इस समारों को सेलिबरेट करन के ले गए भीम कोरेगाओं में वो साथ में हतियार लेके नहीं गए थे वो साथ में पत्थर लेके नहीं गए हैं वो खाली हाथ गए हैं आपने देखा होगा कि जितनी तस्वीरें हमारे सामने सोशल मीडिया पे आ रही हैं जितनी जितने मोबाइल से लाइव किया रहा है क यह आयोजन किया गया था लेकिन एक खास वरग जो यह नहीं चाहता था इसको देखा जा सकता है इसकड़ी में दो दिन पहले की घटना जो करेकरव हुआ यह चाहते हैं कि यह देश दोबारा से फिर सविधान के अनुसार ना चलके उनकी इच्छा के अनुसार चले जो यह चाहते हैं कि आज भी जैसे पेश्वाई राज में दलितों को हंडी लटका के चलना पड़ता था उनको थुकने तक का अधिकार नहीं था सिधा जवाब नहीं दे रही हैं मैंने आप से पूचा कौन है वो लोग कोंग्रेस के लोग भी कभी भले नहीं रहीं उसमें भी ब्रावन वादी मानसिक्ता के लोग बैटे हुएं वो भी जाती वादी चेहरे को लेकर काम करते हैं और जो आज की सत्ता रूड सरकार हैं वो कि असमिता को जगाते हैं जो पूरे मैं तो बढ़ाई दूंगी बलकि अगर ये कोरे गाउं की घटना इस तरीके से ना होती गुण जिस तरीके से हमला किया गया प्रयोजित जो हमला किया गया ये पर देश के कोने तक कोने तक पहुंसता ही नहीं आपका मीडिया ही हमारे जो मेंस्ट्रीम का मीडिया वही कह रहे है तो आप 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 देखें यहां उना के घटना होती है लड़की को जला दिया जाता है हरियाना जैसी जगे में महिलाओं को नंगा करके गुमाया जाता है आपके समने कितने सैकड़ों उधार नहीं इसके बावजुद भी हिंसा कभी नहीं इस तरीके से जितकी गई दलित समझ कभी हिंसा नहीं करना चाहता है मैं यह कहना चाहती हूं कि इसके माध्यम से मीडिया जो कभी इसके उपर आप देखे नहीं उस दिन इतने लोग पहु इस पर राजनीती हो रही है आ रहा हूं मैं आ रहा हूं बताइये लिए देखे वर राजनीती सरकारे कर रहे है यह दली तो गुट राजनीते नहीं कर रहा दल डल स्वाब आप क्या होना चाहिए आपके साथ में इस सब एक यह दिन कर आप उनको चीनित करिए जो बिलकु रूट दल के साथ उनका कितना गहरा संबन्ध है क्यों नहीं उसको जेल में डाल दिया जाता है क्या उसके उपर देश्द्रों का मुकद्बन नहीं दर्ज किया जाना चाहिए अगर हम उमर खालिद के भाषन को या उसके कार्याकरम को भीम कोरे गाउं की गटना के साथ जोड जाके कहां खड़ा कर दिया हमने जैनियों के उपर जाके अब यह चाहते हैं राजनितिक दलहर एक राजनितिक कुछ कहना चाह रहे थे कमला कर दिया अपनी बात कही है मैं प्रफसर साहब की बात को ही और स्पश्ट तरीके से कहना चाह रहा था वो सीधा सीधा उन्हें यह कहना चाहिए कि राश्री स्वयम सेवक संग जिसका अध्यक्ष अक्सर जो है वो एक चित्पावन राममर ही होता है महराश का जिसकी बुनियाद ही जो है वो जातिगत आधार पर रखी गई है और इसके फैलाए गए आनुसांगिक संगठन यह हमेशा से यह काम अभी जो एक पिच्चर का पदमावती पिच्चर का विरोध हो रहा था पिच्चर किसी ने देखी नहीं किसी ने उसके शॉट्स नहीं देखे सारी चीजों और निर्देशक कह रहा है कि उन सीन्स को हटा दिया गया है उसके बावजूद जिस तरीके से जो है पूरे देश भर में रकस हुआ वो क्या इंगित करता है ये पूरी तरह से भारती जन्ता पार्टी जो है वो फासीवादी मनसिक्ता की पार्टी है और ये दलितों पर अत्याचार करने में ये आज से नहीं पचीसों साल जब से इनकी फाउंडेशन हुई है तब से ये अवल रहे हैं चाहे वो उत्तर प्रदेश शोगुरा तो पह जी है भारती जन्ता पार्टी से हमारे साथ जुर चुके हैं निता भारती जन्ता पार्टी रमेश चंद्रत्म जी हैं उनसे बाचीत कर लेते हैं रमेश चंद्रत्म जी जब बहस की शुरुआत हमने की तो हमने यहां से की कि ठीक है जो हुआ वो हुआ लेकिन आप जो पत्रपाधी जी जिनका माथी पर बड़ा तिलक लगा हुआ है वो पताने किस चीज का प्रतीक है पंडिची का प्रतीक है हिंदित का प्रतीक है या वो डवल रॉल में पाट प्रिकर रहें नहीं कह सकता लेकिन वो जो है मुझे आश्चर की बात है कि इस देश को हून सून मुगलों ने इस दलित जाती के अब्रंस को पूरा किया और 71 साल की आजादी में 6 दसक तक इन कांग्रेशियों ने जात पंत धरम के आधार पर नहीं रमेशी मेरा सवाल दूसरा है आप समझें ना मैं क्या कह रहा हूँ मैं कह रहा हूँ कि अब राजनीते शुरू हो गई है जो में मैं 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 आ रहा हूँ मैं आपके उस पर ही आ रहा हूँ दोसे साल कभी इस तरह की घटनाएं नहीं हुई अरे आप मुझे तो सुन ली जगा अरे आप सुनाते ही रहे हैं जिंदीगी बर ऐसा है कि दोसे साल प्रानी परंपरा एक जनवरी 1818 याद है लेकिन आपको 1891 चौदे अपरेल याद नही इस महार जाती के एक महान वेकते तो किरते तो डाक्टर अम्मेट कर जिन को जीवन परियंत कांग्रेशियों ने सताया 1922 में हराया और हराने के अलावा मैं पूछना चारा हूँ 6 दसक तक आपने दलितों के साथ जिस तरीके से गिनों ने अत्याचार किये अपने देवली कांड, मिर्ची पर कांड, वेल्ची कांड, इतने गिनोंने कांड अगर आपको गिनाऊंगा तो याद आएगा कर नहीं आएगा आपको तो बात करने का अधिकार नहीं है दलितों के दौहन का सक्षाल नहीं है दलितों के नाम पर बात करने का उस पुरानी सदियों से दास्ता को आपने 71 साल में 6-7 साल तक ढूने का काम किया पुछला चारह हूँ आप किस डॉक्त्रा में तिसमा जाते ही बात करने चारह हूँ आप का खालिद और नजाम हैदरबादी को यह करता हूँ डक्टर अम्मेटकर्ट ने कहा था निजाम हैदरवादी ने कि रियास्त ले लो, हीरे ले लो, जवारत ले लो लेकिन आप इसलाम ग्रहन कर लो उस कटर बात था को डक्टर अम्मेटकर्वाद की बात करता है डक्टर अम्मेटकर्वाद की बात करता है आज जिगनेश आज खालिद मैं पूछना चाहरा हूँ ठीक है अब सुन लेते हैं कांगरेस के प्रतिक्रे लेते हैं तिरपाटी जी तिरपाटी जी तिरपाटी जी अनुज भाई एक शेर है कि ना इधर उधर कि तु बात कर ये बता कि कारवा क्यों लुटा मुझे राजनों की फिकर नहीं तेरी रहबरी का सवा है सब्ताम आप हैं और आपके इशारे पर जिस तरीके से आपके लोग जो है जाकर के दल्टों को पर अत्याचार कर रहे हैं महाँच में गबात में गपर में हुंका तक रही है तुम्हारा हिंका लुट गया पिट गया चारा देश को तुमने जाद रमपन के लाप लूटा है और आज लाटक करके तलक धारी बनाए हो शर्म आनी चाहिए आपको देश को खा गए हूँ अपनी बात लिए आज भी आप लाटक के लाटक के लिए हूँ पाड़ी जी कुछ कहना चाह रही है देली उनस्टी से कहिए आप यह देखिये तिलक धारी होना यह दूसरी चीज़े होना दली तो अधिकारी नहीं दिया गया कभी अधिकार नहीं हुआ एक तरफ आप उनको हिंदू कहते हैं और दूसरी तरफ आप उनके उपर अत्याचार करते हैं मैं यह कहना चाहती हूँ कि कॉंग्रेस या बीजेपी बीजेपी क्योंकि सत्ता में है जवाब देना पड़ेगा जब सारी चीजों की जानकरी थी उनको पता था कि दलिता अस्मीता का परतीक कोरे गाओं हर साल मनाते हैं अब की बार भव्या सावरों के रूप में बनाया गया तो सरकार ने इंतजाम क्यों नहीं कियो दूसरी चीज यह कि आपको आपको मैं भी छोटी से लाइन बता देत हूं जब जब जुल्मी जुल्म करेगा सत्ता के गलियारों में चप्पा चप्पा गुजी उठेगा भीम के दारों में ध्यान रखिएगा कि अब वो सदी नहीं है कि आप कॉंग्रेस पस्ट पीज़ेपी बना के ज़ितों को कुचलने का प्रियास लेए रमेजी जवाब परचे भी मेरे को मैं डॉक्टर कोशल पवार हूं दिली यूरस्टी में पढ़ाती हूं और समाज के लिए दुख दर्द को लेकर बात सीथ करती हूं अपके तब के पन्यें पलट करके अपने यूनिवस्टी में बैट करके धलितों को दर्द का आपको ऐसास नहीं होगा प्रफ्ट पढ़ने का अधिकारी निया पेश्वा समाज जिसकी आप बात करें जारू टांग के लटकाने के लिए तो पता है कि आप पूरी बात तो सुने आपने अधिकार कहां दिया मैं तो दोनों को कह रही है मैं तो उसे सब्टा धारी उसे एक खास मनुवादी सोच वो कंगोशे भी अरे मैडम कौसा जी जिस व्यक्ति से बात सुन रही हो कर रही हो आपने तो दलित की पीडा न जानी होगी न जीवन मैं शोची होगी मैं दलित जाती का व्यक्ति हूँ मैं अरे जीवन मेरा आपकी उम्र भी नहीं होगी पैटाली साल का राने ते जीवना पाइशाट वर्ष उमर है मैडम कॉंसल चौरा से आपको हिंदुस्तान के जो है देवली कान पॉलानिक करते है भारत समिधान में भारत शब्द है समिधाने की शब्द भारत का यहां हर दलित हर मुस्लिम हर डिप्राइट सेक्शन का हर महिला सब का अधिकार है यह उसका नहीं भारत है मैडम कॉंसल जी आप करेक्ट करिए सर भारत में रहते हैं समिधानी की शब्द हैं हमारे भारत इसा है समिधान कर्सिटिउटिउसनल सिस्टम को आप एभी सीडी नौलेज नहीं है मैं कर्सिटिउटिउटिउटिउसन का विद्वान हूँ और मेरे को बोलने का भी पैसे मिते हैं प्लीज मेरे प्लीज मेरे सुलिजेगा मैं भी तरित जाती का ही रिकती हूँ और लंबा जीवन जो है शांगार्स मेरे जीवन मैं कूट कूट करके प्रोया है अम्मेट करबाद की भावना से मैं कूट कूट करके मैं बैम मैं वो बिखती हूँ जिसने डियस और बस पार अम्माय वती जैसी को नेता बनाया कांसीरम का प्लानर प्रोजेक्टर एडवाईजर रहा हूँ जिसने हिंदुस्तान के हजारों का लक्रम में इतियास रहा है लेकिन मेरी बात सुन लो मेरा सिर्फ काइना ये है कि जिस डियस डियसरम बीट करने जिन कांग्रेशियों ने मेरी बात को सुन लें सताया लेकिन उन्हान ने सम्मिदान में जहर नहीं गोला शमिदान की धाराओं में अपनी पीला को प्रोहित्ना किया चन्ङ परेत्र परणे आपनी बात के लिया मेरी ये कभी नपने बात करेंगे क्योंकि इन्हीं के लोगों ने वहाँ पर दलितों पर इस तरीके से तंगा किया और इस तरीके से ये सब होता है ये पूरी तरह से जो है वो इस चीज के मोलजिम है लेकिन ये किसी भी तरह से ये बातों को डाईवर्ट करने निकोशिश करेंगे जवाब ले लेते हैं रमिशंद्र अंतन जी आपोड़ापी पे मुंकु दो पर बात करे ऱैंगा ठीक है ठीक है कईए अपनी बात रमेजी जी मैं तो बहुत आशर कर रहा हूं कि आपको दलितों का मोह कब से सताने लग गया आपके इस कांगरेशियों ने कभी दलितों के मोह को जाना नहीं जग्दी वर लांग को बिजद करके निकाला एक भी दलित को जिस समय नाइटी कर दी है और एक्ट में मोगी जी के पहली सरकार है जिन्होंने एक्ट को उसमक प्राविधान के सुरूप को बदल बात तो नहीं है जो सवाल यहां पर कोशल जी ने उठाया था उन्होंने कहा कि इतनी जब भीड होती है वहां पर हर साल ऐसी तस्वीर दिखाई देती है तो पहले से कुई इंतظام क्यों नहीं किये गए सरकार का फेलीयर है और नहीं है इसा है जिगनेश मेरी गुजरात में था जिस जिगनेश जो समास की उगल करके आप परणोनी हरकत करें जो सवाल आप से पूछा जारा है उसका जवाब नहीं है उसका प्राक्रम डक्रम मेटकर का बिस्सुम पता का फैली है उस समाज को भी चिंते दोना चाहिए का समाज का अब विशमता से नहीं रोधाबास से डक्रम मेटकर को पढ़ लो उन जो देश का टुकड़े करें जो देश का टुकड़े करें तो आप इदर उदर गुमा रहे है इदर उदर बिलकुल नहीं पहली चीज तो है जवाब सुने ते ना जवाब पराकरम को अगर हम उसको पराकरम को जीते ऐसे चीजों को हम याद करेंगे जिसमें समाज बिकराब हो मैं भी उस सवाल किया उसका जवाब दे रहे हैं कि यह एक तरह से ना तो जाती है जहर गोनने के लिए प्रोग्रम किया गया था और नहीं सामपर्दा एक तफेलाने के लिए इस पीच किस ने दी इस पीच किस ने दी बताओ ना उमर खाली दोर उसको छोड़ दीजिए ना को चोड़ें को चोड़ें सर भीम को रेगाओं की गटला पे जो शांतिपूर्ण सा ना रहो तो उसने कारण पर प्रक्ड़ मैं क्या किया मैं करीब से जानता हूं सर साहर थीक है समय पूरा हो रहा है थीक है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया आप सभी का कोशल जी समय पूरा हो गया है जो गटना हुई उसकी आत्या उसको आत्या का जुरोद हो देखिए ठीक है देखिए कटना निंदनी है निंदनी है समय पूरा हो गया है उसके उपर लेये करना है देखिए दलित के रूप में धीम कोरे गाओं की घटना में एक पर फिर बहुत शुक्रिया आप सबी का मार चंद्रतन जी और कमला कर्थिर पार्टी जी बहुत शुक्रिया समय पूरा हो गया और हमारा आच सवाल यही था कि जो पार्टियां है वो एक दूसरे पर आरोप प्रतियारोप लगा रही है बयान बाजी हो रही है लेकिन इसके पीछे की वज़े क्या है वो कहीं दूर देखने को मिला आप देख रहे ते बड़ी बहस आप बने रही है समय के साथ मुस्कार